हेलो फ्रेंड, मैं हूँ उषा और Gardening With Usha पे आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको अपने गार्डन के बहुत ही बेहतरीन प्लांट से मिलवाती हूँ जिसका नाम है Peace Lily. तो इन फूलों को देखकर आपको समझ में आ, आ, आ गया होगा कि आज हम किस टॉपिक पर बात करेंगे और किस प्लांट के बारे में जानेंगे। तो आप देख सकते हैं इसके बड़े-बड़े और हरे-हरे पत्तों को और इनमें से निकले हुए सफ़ेद रंग के चमकीले फूलों को। देखिए इस तरह से इससे इसके लीव्स जो है बहुत ही ग्रीन लग रहे होंगे आपको। तो इस तरह से ये प्लांट बहुत ही प्यारा और खूबसूरत दिखता है। और इसके ये जो पत्ते हैं, इन पत्तियों से निकलकर, ग्रीन पत्तियों से निकलकर ये जो फूल लगे हुए, तो ऐसा लगता है मानो किसी ने अपने जीत हासिल करके सफ़ेद रंग के झंडे यहाँ पर गाड़ दिए हो, या जिसे हम कहते हैं कि शांति का प्रतीक, जैसे ये दो फूल जैसे आ, आपस में दिख रहे हैं, ये तो ये वैसे लगते हैं। और मुझे तो ऐसा लगता है कि ये दो स्नेक भी हो सकते हैं। देखिए किस तरह से यानी अपना जैसे फन निकल कर कैसे एक दूसरे से शायद बात कर रहे हो, ऐसा भी लगता है। तो अपनी अपनी कल्पना है, तो जिस तरीके से आप सोच सकते हैं उस तरीके से आप इसे देख सकते हो। तो जिस जिसे हम Peace Lily का फूल समझ रहे हैं, तो वो एक्चुअली Peace Lily का मॉडिफाइड लीफ होता है। और ये सिर्फ दिखने में ही खूबसूरत होता है ऐसा नहीं, ये आपके घर की हवा भी बिल्कुल यानी इफ़ेक्टिवली शुद्ध करता है। Peace Lily का प्लांट ऐसा प्लांट है जो साल भर हरा रहता है और इसे जो बिगिनर है वो भी आसानी से लगा सकता है। तो सबसे पहले गार्डनिंग की शुरुआत आप इस पौधे को लगाकर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हम बात करते हैं इसके सनलाइट की। तो आप कभी भी इसे डायरेक्ट सनलाइट में मत रखिए। अगर आप सनलाइट में रखेंगे तो इसके पत्ते जो है वो बर्न होने लगते हैं और ये कुछ दिनों में प्लांट डाई हो सकता है। तो इस तरह से देखिए इसके ये पत्तियों में से ये निकलता है फूल। और ये देखिए ज़्यादा धूप में रखने से ये प्लांट मेरा यानी बर्न हो चुकी थी इसके लीव्स। तो इन लीव्स को मैंने काट दिया था और अभी जो आपको हरी पत्तियाँ दिख रही है वो अभी नई नई निकली हुई पत्तियाँ हैं। तो कोशिश कीजिए आप इसे मीडियम लाइट में रखें, जहाँ पर छनकर धूप आती हो उस जगह आप उसे रख सकते हैं। अगर सिर्फ शेड में रखेंगे तो इसमें सिर्फ पत्ते ही पत्ते उगाएंगे और अगर ब्राइट लाइट में रखेंगे तो इस पर ढेर सारे फूल आएंगे, बिल्कुल इस तरह से। तो अब बात करते हैं इसके सॉइल मिक्स की। तो जैसे मैं सेवन वन का रेशियो बनाती हूँ, बिल्कुल उसी तरह से आपको सेवन वन का रेशियो लेना है। और इस तरह से इसकी जो सॉइल है बिल्कुल वेल ड्रेन होनी चाहिए, इससे ज़्यादा रिच सॉइल नहीं चाहिए। और महीने में सिर्फ एक बार कोई भी कंपोस्ट डालते हो तो ये अच्छे से ग्रो करता है। या एनपीके का स्प्रे यानी नाइन्टी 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 का बैलेंस फर्टिलाइजर जो है वो छः महीने में एक बार स्प्रे कर दीजिए, बस इससे काम हो जाएगा। या ये जो कंपोस्ट है ये भी आप इसमें यानी महीने में एक बार डाल सकते हो, कोई भी कंपोस्ट।
अब बात करते हैं इसके सॉइल्स तो ये देखिए आप ये सॉइल देख सकते हैं, बहुत ही यानी भुरभुरी सी ये सॉइल है और इस तरह से आपको सॉइल बनानी है। मैं हर हर एक प्लांट की ऐसी ही सॉइल बनाती हूँ और इस तरह से ये जो गोबर खाद है वो मैंने इसमें डाल दी है क्योंकि इस महीने मैंने नहीं डाला था। और इसके बाद सिर्फ आपको दो या तीन महीने में कोई भी अगर लिक्विड फर्टिलाइज़र डालना है तो वो भी डाल सकते हैं। तो इस तरह से अगर इस पर फूल भी ना रहे लेकिन वो एक ग्रीनरी लाते हैं अपने गार्डन में, तो इस तरह से ग्रीन बहुत ही प्यारा ये प्लांट लगता है। और इसे हम प्रोपोगेट कैसे कर सकते हैं, तो इसके प्रोपोगेट प्रोपोगेशन के लिए यानी इसके जो छोटे-छोटे बेबी प्लांट निकलते हैं वो अलग करके यानी डिवाइड करके हम बहुत सारे इसके पौधे तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए ये प्लांट आपके पास एक आया, अगर आप नर्सरी से लाते हो तो बहुत सारे प्लांट आपके यहाँ इजीली तैयार होते जाएंगे। कोई भी प्लांट अब नर्सरी से जब लाते हैं तो ये देखिए कि यानी वो घना हो और ज़्यादा हेल्दी हो। और इस तरह से देखिए बहुत सारे बेबी प्लांट यानी ये मदर प्लांट है और इसके बाद ये छोटे-छोटे जो आपको दिख रहे हैं ये बेबी प्लांट है। तो इसे यानी इसका फूलों का सीज़न जाने के बाद इसे मैं डिवाइड करके और सारे प्लांट तैयार करूँगी। और देखिए आपको यानी पूरे यानी जहाँ से आप देखते हो वहाँ से इस पर छोटे-छोटे प्लांट निकल रहे हैं। तो इससे हमारे पास बहुत सारे प्लांट तैयार होते हैं और इसे मैं बाद में डिवाइड करूँगी और अपने गार्डन में और बहुत सारे Peace Lily लगाने का मैं सोच रही हूँ। अभी मेरे प्लांट को लाए हुए छः महीने हो गए हैं और इसे मैं पचास रुपये में लाई थी और यानी मैं वेट कर रही थी कब इस पे फ्लावरिंग होगी। और मैंने क्या किया तो इसे इसके सनलाइट में रखा मैंने कुछ दिन, यानी जब आठ दस दिन मेरे शेड का काम चल रहा था तो इसे मैंने यानी ये पूरी धूप में ही रह गया। तो उसके बाद इसके पत्ते जलने लगे और पत्ते जलने के बाद मैंने क्या किया कि इसका जो बड़ा पत्ता आप देख रहे हो और तो यहाँ से कुछ मैंने लीव्स काट दी थी और उसके बाद ये सारे नए पत्ते आ गए हैं। तो नए पत्ते आने के बाद देखिए ये बहुत ही घना हो चुका है। मुझे ये पता नहीं था कि इस पे फ्लावर कहाँ पे लगते हैं और मैंने जो पत्तियाँ जली हुई सी थी उसे मैंने काट दिया था और जहाँ से मैंने काटा था वहीं से फूल की स्टिक निकली। तो ये मुझे बहुत ही यानी अचरज वाली बात लगी क्योंकि ऐसा किसी भी फ्लावर में हमने नहीं देखा है। तो एक बात ये कुछ अलग लगी मुझे। और देखिए कितने प्यारे और कितने यूनिक लगते हैं ये फूल, यानी किसी भी फूल का शेप इस तरह से नहीं होगा। तो ऐसे लगता है कि दो जो सांप है वो जैसे यानी फन निकाल कर जैसे बैठे हो बिल्कुल उसी तरह से लगते हैं। अब बात करते हैं इनकी वाटरिंग की तो हमेशा की सभी प्लांट की तरह इनको भी ज़्यादा वाटरिंग पसंद नहीं है। और देखिए मैंने इसे ये आठ इंच यानी सेवन इंच गमला होगा ये। तो सेवन इंची गमले में मिट्टी का गमला है ये। और मैं ज़्यादातर प्लांट क्या करती हूँ कि जो भी मेरे परमानेंट प्लांट प्लांट होते हैं तो उन्हें मैं मिट्टी या सीमेंट का गमला देता हूँ देती हूँ अगर मेरे पास अवेलेबल है तो। तो इसे मैंने लगाया है जो प्ला, प्लांटर है वो मिट्टी का है। तो इस तरह से आप मिट्टी में इसे लगा सकते हैं या अगर सीमेंट का या प्लास्टिक का कोई भी प्लांट हो तो उसमें आप इसे लगा सकते हैं। तो इसका ये कोई ये नहीं है कि इसको प्लांट बड़ा चाहिए, छोटा चाहिए। इसके रूट जैसे जैसे बढ़ते जाएँगे, यानी बेबी प्लांट जितने ज़्यादा बढ़ते जाएँगे तो आपको गमला फिर चेंज करना पड़ेगा। और इस तरह से देखिए और बाकी प्लांट की तरह इसको वाटरिंग करते समय यानी बहुत ही इसकी मिट्टी सूख जाने के बाद जो ट्रेन गार्डनर है वो कहते हैं कि पूरी मिट्टी सूखने के बाद ही इसे पानी डालना है। यानी जब इसके लीव्स वगैरह झुक जाते हैं तो उस वक्त इसे पानी डालना है, लेकिन मैंने कभी ऐसा नहीं किया। जब ऊपर की तय जब ड्राई हो जाती है तभी मैं इसमें पानी डाल देती हूँ। और इस तरह से देखिए थोड़ा सा इसमें कोकोपीट है तो ये वैसे भी मिट्टी मॉइस्ट रहती है। तो इस तरह से इस प्लांट को यानी देख कर ही वाटरिंग करनी है। आ, कुछ लोग नर्सरी से इस प्लांट लाने आ, लाने के बाद आ, आ, उसकी राह देखते हैं कि इन पर फूल कब आएगा फूल कब आएगा लेकिन उससे फूल नहीं आता तो ऐसा क्यों होता है? तो आप नर्सरी से जो प्लांट लाते हो वो बेबी प्लांट होता है तो पहले वो सिर्फ ग्रो करता है और सिर्फ बाद में वो मैच्योर्ड प्लांट ही फूल प्रोड्यूस करता है। तो इस तरह से आप ये बात ध्यान में रखिए कि सबसे पहले फूल लाने के बाद कुछ महीने बीतने के बाद ही इस पर फूल आते हैं। वैसे इस पर फूल नहीं आते अगर वो बेबी प्लांट हो तो। और अब बात करते हैं इसके प्रोपगेशन की। तो जैसे मैंने बताया कि Peace Lily का सबसे आसान तरीका है रूट डिवीज़न। यानी अग, अगर इसके जो रूट होते हैं वो डिवाइड करते जाते हैं तो बहुत आसानी से बहुत सारे प्लांट इसके तैयार हो जाते हैं। बहुत दिनों से राह देखने पर इस पर फूल नहीं आ रहे थे तो ये पत्ते जो थे, जैसे मैंने कहा था कि धूप में रखने पर ये पूरे बर्न हो चुके थे तो मैंने क्या किया, इन पत्तों को मैंने काट दिया था। और उसके बाद यानी बहुत सारे पत्ते इसके जो येलो हो गए थे, कुछ जल गए थे तो उसे मैंने काट दिया था। और इस तरह से देखिए, यहाँ से आप देख सकते हैं, ये जो पत्ते ऐसे पूरे ख़राब हो चुके थे तो इसे मैंने देखिए यहाँ से काट दिया था। ठीक से मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए यहाँ से काट दिया था। और यहीं से देखिए ये स्टिक निकली है फ्लावर की। और इतना सा वाइट सा कुछ सफ़ेद सा दिखाई दिया जब मैंने इसे काटा दूसरे तीसरे दिन, और उसके बाद पता चला कि ये इसकी कली है और इसे कली को खिलने के लिए कितने दिन लगे हैं, यानी पंद्रह बीस दिन तो इस कली को खिलने में ही लग गए।
Peace lily ये बहुत ही एयर प्यूरीफायर करने वाला प्लांट है तो आप इसे गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिए। तो फ्रेंड्स आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट्स कीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, happy gardening, stay safe.